हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम कर रहे हैं कि आपके जो पार्टनर हैं late night आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, क्या कुछ है, wo kya soch rahe hain, क्या फील कर रहे हैं, उनके इमोशंस क्या हैं, feelings क्या हैं, आ, वो हम देखेंगे आज की अपनी इस रीडिंग में। और आज की रीडिंग में हम आपकी भी एनर्जी को चेक करेंगे, यानी कि आप क्या सोच रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं, तो वो आप मिस मत करना। वो आप देखोगे तो ही समझ में आएगा आपको कि ये रीडिंग आपके लिए है कि नहीं है। आप इसको personal reading के जैसे ले सकते हैं, ठीक है, अगर वो चीज़ें resonate कर जाती हैं आपके साथ तो ठीक है। सो, आप लोग ध्यान रखिएगा कि ये रीडिंग मैं कर रही हूँ general reading है, कलेक्टिव है, timeless reading है। पहले मैं आपके पार्टनर की एनर्जी को चेक करूँगी, उसके बाद आपकी एनर्जी को मैं देखूँगी कि आप क्या सोच रहे हो, आपके लिए डिवाइन की तरफ से गाइडेंस क्या है, वो सारी चीज़ें मैं निकाल के आपको बताऊँगी, ठीक है। तो आप लोग मेरे साथ बने रहिएगा और चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट। ध्यान रखिए कि general reading है <laughs> अपने पार्टनर के ऊपर फुल कॉन्सेंट्रेट कीजिए आप। डिवाइन हमें गाइड करें। Ten of Swords, Queen of Wands, Eight of Swords, Eight of Pentacles, Devil, the Magician, Two of Pentacles, the Lady, the High Priestess, Nine of Pentacles. Bottom of the deck, Justice की एनर्जी है। हम्म, सो साइन के ऊपर बिल्कुल भी ध्यान मत दीजिएगा, मैं जो रीडिंग कर रही हूँ उसके ऊपर आप लोग फोकस कीजिए।
सो, मुझे यहाँ पे कार्ड्स को देख करके ये पता चल रहा है कि देखिए आपके पार्टनर अभी फ़िलहाल क्या सोच रहे हैं। आपके पार्टनर सोच रहे हैं कि इनको, इन्होंने क्या ऐसा कर्म किया है जिसका फल इनको आज भुगतना पड़ रहा है। क्या ऐसा किया है अपने लाइफ में, कितना बड़ा गुनाह किया है, कि कौन सा ऐसा गुनाह किया है कि आज इनको इतनी तकलीफ़ झेलनी पड़ रही है। इनके हेल्थ इश्यूज रह रहे हैं, लंबी बीमारी, लंबे टाइम से ये पर्सन बीमार चले आ रहे हैं, छोटी प्रॉब्लम बड़ी प्रॉब्लम होती आ रही है इनको, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ हेल्थ इश्यूज चले आ रहे हैं, शरीर में बहुत पेन है इनके, थकान ज़्यादा महसूस हो रही है आपके पार्टनर को। आपके पार्टनर सोच रहे हैं कि क्या हो रहा है ये मेरे साथ, ना रिलेशनशिप अच्छा है, ना मैं खुद अच्छा हूँ, ना मेरे हेल्थ इश्यूज़ अच्छे हैं, ना फाइनेंस अच्छा है, क्या करूँ। ये पर्सन बहुत परेशान है। ये पर्सन सोच रहे हैं कि कौन सा कर्मा मैंने ख़राब कर रखा है कि मेरे को आज ये भुगतना पड़ रहा है। आपके पार्टनर अपने कर्मा को याद करते हुए दिख रहे हैं। जस्टिस की भी एनर्जी है, सो यस कर्मा, कर्मा को बहुत याद कर रहे हैं ये पर्सन। सोच रहे हैं कि क्या ऐसा कर्म है मेरा, क्या हो गया है मुझे, किसी की नज़र लग गई है, किसी ने मुझे, मेरे ऊपर किसी ने ब्लैक मैजिक कर दिया है, किसी ने तंत्र टोटका, काली विद्याएं क्या यूज़ किया है मेरे ऊपर, किसी की नज़र तो नहीं लग गई, किसी की हाई तो नहीं लग गई मुझे कि मैं आज इतना पेन फील कर रहा हूँ। आज इनके शरीर में बहुत पेन है, बहुत पेन। ये पर्सन दर्द से जो है तकलीफ़ में आ, मतलब एक होता है ना कि हाँ आहें भर रहे हैं आपके पार्टनर। आपके पार्टनर आज रात भर नहीं सो पाएंगे क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन बहुत ज़्यादा पेनफुल सिचुएशन को फेस कर रहे हैं। आपके पार्टनर ने किया ये है कि आपके पार्टनर ने आपके साथ किसी और के साथ भी रिलेशन रखा, यानी कि ये पर्सन ने आपके साथ रहते हुए आपको एक तरीके से प्यारी प्यारी बातें सुना करके आपको कहीं ना कहीं एज अ ऑप्शन ट्रीट किया, आपको भी और थर्ड पार्टी को भी। हो सकता है ये पर्सन मैरिड हो, इनके बच्चे हों, ऐसा भी कुछ लोगों का दिख रहा है। जो लोग मैरिड हैं, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में हैं, सो येस आपके पार्टनर का अपनी वाइफ या अपने हस्बैंड के साथ फिजिकल रिलेशन रहा है और यहाँ पे मुझे प्रेगनेंसी भी दिखाई दे रही है उनकी, ठीक है, उनके पार्टनर की प्रेगनेंसी दिखाई दे रही है। प्रेगनेंसी के दौरान से ही आप दोनों के बीच में बहुत नज़दीकियाँ आई, आप दोनों के बीच में बहुत कुछ हुआ, आपके पार्टनर ने आपको यूज़ किया, ठीक है। और जो लोग अभी अनमैरिड हैं वो वो भी मुझे नज़र आ रहा है कि आप लोग फिज़िकल हो चुके हैं, रिलेशनशिप में आप दोनों फिज़िकल हुए, आप दोनों के बीच में बहुत सारी कुछ चीज़ें हुई, नज़दीकियाँ इतनी बढ़ गई थी कि आप दोनों एक दूसरे के कब करीब आए, एक दूसरे से कब फिज़िकल हुए, ये तक आपको पता नहीं चला।
ठीक है। कुछ लोग यहाँ पे जो लोग यहाँ पे दिख रहा है कि जो लोग यहाँ पे फिज़िकल नहीं हुए हैं, ठीक है, आ, आपके पार्टनर का मन बड़ा करता था फिज़िकल होने का। सो यस, आपके पार्टनर ने हर वो जो है अपना माइंड, आपका माइंड मैनिपुलेट किया, आपको किसी भी तरीके से जो कहते हैं ना कि आपके साथ संबंध बनाने का बहुत ट्राई किया है इस पर्सन ने, और तब जाके आपके संबंध भी बने हैं, काफ़ी अच्छे संबंध भी बने हैं, मुझे ऐसा भी दिख रहा है। यस, रिलेशनशिप में काफ़ी कुछ चीज़ें हुई हैं, ऐसी चीज़ें हुई हैं जहाँ पे अनएक्सपेक्टेड वे में, है ना, अनएक्सपेक्टेड वे में आप दोनों के बीच में चीज़ें होती गई हैं, होती गई हैं और समझ में नहीं आया है कि क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है। आपके पार्टनर सोच रहे हैं कि ये मेरी ज़िंदगी का कौन सा पाप है, कौन सा कर्म है जहाँ से मैं नहीं निकल पा रहा हूँ खुद को, मैं खुद को नहीं निकाल पा रहा हूँ। और ये जो कर्मा है आपके पार्टनर के सामने ईश्वर ने इनको दिया है कि तुमने किसी के साथ गलती करी है, किसी के साथ तुमने गलत करा है। आपके पार्टनर ने आपका, मुझे लगता है कि ज़्यादा यूज़ किया हुआ है, ज़्यादा यूज़ किया है, मुझे ऐसा लगता है। आपके पार्टनर ने जब आ, शादी की बात आई, जब आपके साथ रिलेशनशिप को एक्सेप्ट करने की बात आई, तो कहीं ना कहीं आपके पार्टनर आपसे बहाने बनाने लगे या आपको बताने लगे कि मैं मैरिड हूँ, ये हूँ, वो हूँ, मेरे घर वाले हैं, मेरी फैमिली है, ऐसा है वैसा है, बहुत सारे खुद को प्रिटेंड किया इस पर्सन ने। आपके पार्टनर के अंदर दिख रहा है कि इस पर्सन ने माइंड गेम तो खेला है, क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि ये पर्सन दो पर्सन के साथ रिलेशनशिप में एक साथ रहे, फिजिकल भी इनका दोनों के साथ चलता रहा, दोनों के साथ बहुत अच्छा फिजिकल रिलेशन रहा। यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पार्टनर ने बहुत बड़ा गंदा माइंड गेम खेला है, बहुत बड़ा गंदा वाला माइंडसेट खेला है, गेम खेला है, क्योंकि यहाँ पे हाई प्रीस्टेस भी है, तो हाई प्रीस्टेस की एनर्जी हर तरीके का गेम खेलती है, उसके पास हर तरीके की पावर होती है, अच्छे को अच्छा और बुरे को बुरा, है ना। ये पर्सन बहुत अच्छे तरीके से जानती है कि कहाँ कौन सा पासा पलटना है और कौन सा जो है ना अभी गेम खेलना है। तो आप दोनों के बीच में लगभग वही चीज़ें हुई हैं। आपके पार्टनर ने आपको एक तरीके से देखा जाए तो आपके साथ जो भी रिश्ता अभी रखा है, आप इनके लिए तड़प रहे हो या तरस रहे हो या जो भी जिस भी सिचुएशन में हो, आपके पार्टनर को उसका कुछ अंदाज़ा नहीं है। आपके पार्टनर को सिर्फ अपनी पड़ी हुई है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे अभी इनकी हालत हो रखी है बहुत गंभीर, बहुत ख़राब सिचुएशन में है। एट ऑफ सॉर्ड्स का कार्ड है, देख रहे हो कितना ज़्यादा पेन है, कितनी ज़्यादा एकदम इनको दिख नहीं रहा है कि रास्ता किधर से है, किधर से मैं बाहर निकलूँगा, अपनी healing कैसे करें, है ना। आपके पार्टनर को बिल्कुल भी नहीं समझ में आ रहा है कि ये पर्सन अपनी healing कैसे करे। ये पर्सन अपने वर्क में, अपने जॉब में भी काफ़ी एफर्ट डाल रहे हैं, काफ़ी मेहनत कर रहे हैं, काफ़ी कुछ चीज़ें कर रहे हैं, पूरे डेडिकेशन के साथ ये पर्सन अपना वर्क कर रहे हैं, अपने फाइनेंस पे, अपने करियर पे पूरा ध्यान दे रहे हैं, लेकिन इस पर्सन को वो भी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है। इनका वर्क, इनका करियर काफ़ी ख़राब चल रहा है, इनको सक्सेस नहीं मिल रही है, इतनी मेहनत करने के बाद भी सक्सेस नहीं मिल रही है। क्यों? क्योंकि आपके साथ इस पर्सन ने गलत किया है और जिसके साथ जो गलत करेगा उसका तो भोगा भोगी मिलेगा ही, है ना। तो अगर आपने गलत किया है या इन्होंने आपके साथ गलत किया है तो आपके साथ गलत हुआ है, वो ईश्वर देख रहा था इनका, और ईश्वर जो है ना अब इनके साथ गेम खेल रहा है। यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पार्टनर को यहाँ बहुत ज़्यादा कुछ चीज़ें फेस करनी पड़ रही हैं। ऐसा लगता है जैसे कि आप यहाँ पे अब काफ़ी स्ट्रेंथ में हो, काफ़ी पावर में हो। आपको जब ये पर्सन देख रहे हैं ना तो इनके अंदर हो रही है कि अरे यार वो मतलब अपनी लाइफ में खुश है, वो अपनी लाइफ में आगे बढ़ रही है या आगे बढ़ रहा है, अपनी लाइफ में एकदम जीवन जो जिसे कहते हैं ना जीना, वो जीवन जी रहा है। वो यहाँ पे स्टक तो हो गया हूँ मैं या हो गई हूँ मैं, ऐसा मुझे दिख रहा है। क्यों? क्योंकि आपको देख करके इस पर्सन के अंदर जेलसी हो रही है। नाइन ऑफ पेंटिकल्स एंड यहाँ पे डेविल की एनर्जी। यस, आपको देख करके जेलसी हो रही है आपके पार्टनर को। आपको देख करके जेलसी इसलिए हो रही है कि क्योंकि अब आप खुश रहने लगे हो, अब जो है आप अपने अकेलेपन को कहीं आप भूल गए हो, ऐसा इस पर्सन को लग रहा है। आपके सजेशन क्या है मैं तो वो चेक करूँगी, लेकिन आपके पार्टनर को लग रहा है कि आप अपनी ज़िंदगी में खुश हो और ये पर्सन को आप नहीं देख रहे हो कि ये किस हाल में है। यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पार्टनर ने आपको फिज़िकली बहुत यूज़ किया है और आपने इनको बोला कि नहीं हम फिज़िकल नहीं होते हैं, हम पहले शादी करते हैं, लेकिन आपके पार्टनर ने वो बातें नहीं मानी। आपके पार्टनर ने आपके तरफ अट्रैक्शन दिखाया अपना, आप दोनों मिले, बातें की, बहुत सारे कुछ किया, और अब दिख रहा है कि जब इस पर्सन ने रिलेशनशिप को तोड़ दिया, अपनी चालाकी दिखा दी, तब इस पर्सन का कर्मा इनके सामने आने लगा और धीरे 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 इस पर्सन को भोगना पड़ रहा है ये सारी चीज़ें। आपके पार्टनर ने आपको भोग की चीज़ समझी है ना, लेकिन यहाँ पे आप भोग नहीं थे, आप एक प्योर सोल थे, आपने एक प्योर तरीके से रिलेशनशिप को निभाने की कोशिश करी, लेकिन इस पर्सन के दिल में छल कपट मुझे नज़र आ रहा है। हाई प्रीस्टेस की एनर्जी है, टू ऑफ पेंटिकल्स, एकदम दो लोगों के साथ इस पर्सन का संबंध मुझे नज़र आ रहा है। इस पर्सन का तो और भी लोगों के साथ संबंध मुझे नज़र आ रहा है, सच कहूँ तो, ठीक है। क्यों? क्योंकि इस प्रकार के पर्सन जो है किसी एक लेडी के साथ नहीं रह रहते हैं या किसी एक मेल पर्सन के साथ नहीं रह सकते हैं। क्यों? क्योंकि इस पर्सन का जो माइंडसेट है मैं देख रही हूँ कि सिर्फ भोग लगाना है, यानी कि रिलेशनशिप बनाना, फिज़िकल होना और फिर से चले जाना। तभी सिर्फ आप ही की हाई नहीं लगी है, आपके पार्टनर को किसी और की भी हाई लगी है।
जिसके कारण से ये पर्सन अपना कर्मा भोग रहे हैं, जिसके कारण से आज ये पर्सन इतनी तकलीफ़ में है, इतने पेन में है, इतने ज़्यादा प्रॉब्लम में ये पर्सन पड़े हुए हैं, इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स का सामना ये पर्सन करते हुए दिख रहे हैं। इस पर्सन के लाइफ में क्या हो रहा है, ये पर्सन थोड़ा सा हेल्प लेते हुए भी दिख रहे हैं किसी की कि कोई तो मुझे बताओ कि मुझे हुआ क्या है, कोई तो मुझे बताओ कि मुझे क्या हुआ है, मुझे क्यों ऐसा फील हो रहा है, क्यों मैं इतना ज़्यादा दर्द में हूँ, क्यों इतना पेन में हूँ, क्यों मुझे ये सारी चीज़ें बर्दाश्त नहीं हो रही हैं। आपके रिश्ते में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं, बहुत इश्यूज़ हैं, ठीक है। मुझे ऐसा दिख रहा है जैसे कि आपके पार्टनर अब जो है इनको आ, समझ में आ रहा है, जैसे कि जस्टिस का कार्ड है, आपके पार्टनर को समझ में आ रहा है कि ये सारी चीज़ें क्यों हो रही है। यानी कि इस पर्सन ने किसी एक के साथ बुरा नहीं किया, बहुत लोगों के साथ बुराई आ, मतलब बुरा किया है आपके पार्टनर ने, माइंड गेम खेला है और अब जो है इस पर्सन को समझ में आ रहा है कि ये सारा दर्द, ये सारा पेन मुझे क्यों मिल रहा है। तो इनका कर्मा है, तुम कर्मा ख़राब करोगे तो फेस कौन करेगा, तुम ही करोगे ना, है ना। तो वही दिख रहा है कि आपके पार्टनर ने सिर्फ और सिर्फ माइंड गेम खेला और इसलिए ईश्वर अब इनके साथ माइंड गेम खेल रहा है। यानी कि आपका कर्मा जैसा रहा वैसा रहा, लेकिन आपके पार्टनर का बहुत बुरा कर्मा है। आपके पार्टनर आज तो रो रहे हैं, तड़प रहे हैं, आपके लिए रो रहे हैं, तड़प रहे हैं कि अरे यार मैंने क्या कर दिया, मैं अब उसके पैरों में माफ़ी मांग लूँगा, गिड़गिड़ाऊँगा, है ना। ये भी एनर्जी दिख रही है, क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं ये एहसास हो गया है, क्योंकि इनका जो आ, इनका जो चक्रा है ये काफ़ी हील है, ठीक है, और आपके पार्टनर की ऑरा काफ़ी ज़्यादा हील है। तो यस, इस पर्सन को समझ में आ रहा है कि क्या हो रहा है, ये क्यों हो रहा है, ये ये अचानक से इनका कर्मा इनके सामने कैसे आ गया। एकदम क्लियरली दिख रहा है कि आपके पार्टनर को पेन हो रहा है, आपके पार्टनर तड़प रहे हैं, तरस रहे हैं, मचल रहे हैं। इनकी हालत आप देख रहे हो ना, आपको रोना आ रहा होगा, ठीक है। इनकी हालत जिस तरीके से है ना, इस पर्सन की हालत देख लो कितनी ज़्यादा तकलीफ़दायक है। आपके पार्टनर कहीं ना कहीं इस तरीके से चंगुल में फंस चुके हैं कि अब जो है इस पर्सन का निकलना नामुमकिन है, ठीक है। सो यस, मुझे ये वाली एनर्जी दिख रही है आपके पार्टनर की। अब चलिए मैं आपके लिए एनर्जी निकालूंगी, फिर देखूंगी इस रिलेशनशिप का फ्यूचर क्या होगा, आपके लिए एंजल्स क्या गाइडेंस देते हैं वो भी देखूंगी। तो ये आपके पार्टनर की एनर्जी कुल रही है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं आपके एनर्जी क्या बताती है। तो इन कार्ड्स को मैं हटाती हूँ। ओके, सो चलिए देखते हैं कि आपकी एनर्जीज क्या हैं अपने पार्टनर के साथ। आपके पार्टनर के साथ आपकी एनर्जी क्या है, यानी कि आप क्या सोच रहे हो इस पर्सन के लिए, आप क्या फील कर रहे हो, आपकी डीप feelings क्या हैं इस रिश्ते के लिए, वो हम देखते हैं। सो, पहला कार्ड आया है princess of pentacles, ten of cups, okay, Five of Swords, Ace of Pentacles, the High Priestess, the World, Queen of Pentacles, okay, Seven of Swords, Nine of Swords, Strength. Bottom of the deck यहाँ है Ten of Wands, bottom of the deck है Ten of Wands. Okay, so भाई आप भी बहुत परेशान चल रहे हो। मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि आपको भी बहुत टेंशन है इस रिलेशनशिप के रिगार्डिंग, आपको भी बहुत ज़्यादा टेंशन है, आपको भी है कि क्या करूँ, क्योंकि बर्डन है, आप मूव ऑन नहीं कर पा रहे हो इस रिश्ते से। ट्राई कर रहे हो लेकिन मूव ऑन नहीं कर पा रहे हो आप इस रिश्ते से। कहीं ना कहीं आपको मैं देख पा रही हूँ कि इस रिश्ते में कहीं ना कहीं आप बहुत ज़्यादा इमोशनली इन्वॉल्व हो चुके हो। ऐसा लगता है जैसे कि अब जो है ना आपको ये रिश्ता या कहे तो इस रिलेशनशिप में जो भी चीज़ें हो रही है ना वो आउट ऑफ कंट्रोल है, आउट ऑफ कंट्रोल, ठीक है। बर्डन बहुत ज़्यादा है आपके ऊपर, प्रेशर बहुत ज़्यादा है, शादी करने का है या फिर आपको अलग से सेटल होने का बर्डन आपकी फैमिली दे रही है आपको। थोड़ा सा मैं देख पा रही हूँ आपके अंदर। ओके, सो यहाँ पे आपकी feelings क्या हैं अपने पार्टनर के लिए? तो आपकी feelings है कि आपकी नादानी का फ़ायदा इस पर्सन ने बहुत बखूबी तरीके से निभाया है। आप यहाँ पे उतने मैच्योर नहीं थे उस वक्त जब आप दोनों का रिलेशनशिप था, आप उस वक्त उतने मैच्योर नहीं थे जब आपके पार्टनर ने आपके साथ ये गंदा सा खेल खेला, आपको यूज़ किया, आपको जिस तरीके से इस पर्सन ने अपनी बातों में लिया, आपकी नादानी का फ़ायदा ही उठाया इस पर्सन ने। आप दोनों के बीच में एज गैप भी मुझे नज़र आ रही है। सो यस, आपके पार्टनर के लिए जो है ना, अब आप जब सोचते हो ना तो आपको घिन आती है इनसे, एकदम से घिन आती है कि क्यों इस, इस तरीके से क्यों किया। आप काफ़ी खुश रहने वाले पर्सन थे अपनी फैमिली के साथ, अपने घर में आपको काफ़ी प्यार मिलता होगा। हो सकता है कि आप घर में काफ़ी मतलब सबसे छोटे वाले पर्सन होंगे, सबसे छोटे वाले, जो घर का एक छोटा सा होता है ना, वो वो वाली एनर्जी दिख रही है आपकी कि यस आपको घर में बहुत प्यार मिला, बहुत दुलार मिलता था आपको। लेकिन आप इस पर्सन के साथ रिलेशनशिप में जब से आए, आपको फ्रस्ट्रेशन, आपको टेंशन, आपको रोना पड़ा इस पर्सन के वजह से।
आप तो जानते भी नहीं थे कि ये क्या होता है, फ्रस्ट्रेशन क्या होती है, प्रॉब्लम्स क्या होती है, ये इतने ज़्यादा इश्यूज़ आते हैं क्या लाइफ में, आपको ये भी नहीं पता था। लेकिन आपकी लाइफ जैसे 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 आगे बढ़ी, वैसे वैसे आपने इस पर्सन के ऊपर जब ट्रस्ट करना स्टार्ट किया, आपने जब इस पर्सन को अपना सब कुछ बता दिया, अपनी फैमिली बैकग्राउंड, अपने अपने बारे में, फैमिली के साथ आपका रिश्ता कैसा है, सब कुछ आपने बताया। यहाँ पे दिख रहा है कि हो सकता है कि आपने एक छोटा मोटा बिजनेस किया हो, वो काफ़ी अच्छा चल पड़ा, जिससे आपकी ग्रोथ हुई हो, ऐसी भी एनर्जी दिख रही है मुझे। और हो सकता है कि आप खुद भी एक मैरिड पर्सन हो, जिससे जो है जिसे जो है अपने बच्चों के साथ, अपनी फैमिली के साथ काफ़ी खुशियाँ मिलती थी। लेकिन लेकिन जब से आप इस पर्सन के साथ आए, आपने इनके साथ रिलेशनशिप बनाया, फिज़िकल हुए, तब से आपकी ज़िंदगी में काफ़ी प्रॉब्लम्स आनी स्टार्ट हो गई है ना। यहाँ पे दिख रहा है कि कुछ लोग हैं अनमैरिड हैं, उन लोगों की भी मैं बातें करूँ तो ऐसा दिख रहा है जैसे कि लाइफ में बहुत ऑब्स्टिकल्स देखे हैं आपने, बहुत ऑब्स्टिकल्स देखे हैं। आपके पार्टनर ने आपको गाली गलौज हर तरीके से आपको बहुत ज़्यादा सुनाया, हर तरीके से आपको सुनाया, बहुत गंदी गंदी बातें बोली, बहुत गलत वर्ड्स का यूज़ किया आपके लिए, जो कि आप सोचते हो तो आपका सर फटने लगता है। यहाँ पे दिख रहा है मुझे नाइन ऑफ सॉर्ट्स है। आप रोते हो जब वो दिन आपको याद आता है, आप आप रोने लगते हो जब वो दिन आपको एकदम से दिल से, जिसे कहते हैं ना कि तड़प हो उठते हो, तड़प जाते हो आप। अक्सर रातों में नींद खुलती है और वो सारी बातें याद आती हैं तो रोने लगते हो, आपके आंखों से ऐसे आंसू गिरने लगते हैं, ऐसा लगता है जैसे कि नदी बह रही हो, वैसे वैसे आपको रोना आता है। बहुत तकलीफ़ में होते हो, बहुत दर्द में होते हो आप। यहाँ पे सेवन ऑफ सॉर्ट्स, इनका जो दिया गया धोखा है आपको बार बार याद आता है। आपका आपको इनका धोखा भूल नहीं पाते हो आप, इनका धोखा इनका धोखा इतना ज़्यादा आपको तोड़ गया है अंदर से कि आप बर्दाश्त बिल्कुल भी नहीं कर पा रहे हो, एकदम से नहीं कर पा रहे हो। आपको लगता है कि ये पर्सन कैसे कर सकता है, एक हंसते खेलते इंसान को कैसे ये पर्सन रुला सकता है, कैसे ये मेरे साथ माइंड गेम खेल सकता है, क्योंकि आपने कभी भी विजुअलाइज नहीं किया, आपने कभी भी सोचा नहीं कि ये पर्सन आपके साथ ऐसा गेम खेलेगा, आपके साथ ऐसा करेगा, बिल्कुल भी नहीं। आपका मुझे दिख रहा है कि आपने इस पर्सन के साथ बहुत कुछ देखा है, आपने लाइफ का हर हर सिचुएशन देख लिया है इस पर्सन के साथ। इस पर्सन ने आपको इतना ज़्यादा तड़पाया, इतना ज़्यादा तरसाया है कि अब आप ऐसे हो गए हो कि अब आपको किसी के साथ रिलेशनशिप में नहीं जाना है, अब किसी के प्यार में नहीं पड़ना है आपको। ऐसी सिचुएशन आ चुकी है आपकी, ऐसी सिचुएशन आ चुकी है कि यस, आप दोनों का जो प्यार है ना, ये बहुत ऐसा लगता था जैसे कि अब नहीं टूटेगा। आपको आपकी एक फैमिली कंप्लीट हो गई है। आपको लगता था कि ये पर्सन के साथ मेरी फैमिली कंप्लीट हो गई है, ये पर्सन के साथ अब मैं जो है ना आराम से अपनी ज़िंदगी जो है गुजार सकती हूँ, जो खुशियाँ शायद मुझे नहीं मिली वो खुशियाँ इस पर्सन से मिल जाए, आपने ये तक विजुअलाइज़ कर लिया। लेकिन आप नहीं जानते थे कि इस पर्सन के साथ आपका क्या होगा। इस पर्सन ने आपको बहुत रुलाया है, बहुत तड़पाया है।
मुझे दिख रहा है कि पर्सन के धोखे को आप बर्दाश्त नहीं कर पाते हो कभी-कभी। इस, इस पर्सन का धोखा आपके लिए आपके लाइफ का एक बहुत बहुत बुरा वक्त या कहें तो बहुत बुरा सपना था, ऐसा सपना जिसे आप फिर से दोबारा देखना नहीं चाहोगे, ठीक है। ऐसी एनर्जी मुझे फील होती हुई दिख रही है आपके रिश्ते में। आपका जो रिश्ता है ना, ये कहीं ना कहीं मैं देख पा रही हूँ कि जिसे कहते हैं ना कि आ, आपके रिश्ते में आ, मैं देख पा रही हूँ जहाँ पे आपके पार्टनर को दिक्कत आती है, ठीक है। लेकिन आपको यहाँ पे ये भी दिख रहा है जैसे कि आपने जो भी किया है ना, इस पर्सन के ऊपर ट्रस्ट करके किया है, जो भी किया है आपने इस पर्सन के ऊपर ट्रस्ट करके किया है। और मुझे ये भी दिख रहा है कि आपके जीवन में एक बहुत बड़ा बदलाव भी आया है, एक बहुत बड़ा बदलाव आपने देख लिया है, एक बहुत बड़ा चेंज आपकी लाइफ में आया है। आपने अपनी ज़िंदगी का वो गंदा फेस देख लिया है, अब जो है दोबारा आप उसको नहीं देखना चाहते हो। यहाँ पे दिख रहा है कि आपका कर्मा कंप्लीट हो गया है। मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि आपका ये जो पर्सन से आप डील कर रहे थे, जिस भी पर्सन से आप डील कर रहे थे, उस पर्सन को आपने अपना soulmate समझा, लेकिन वो आपका soulmate नहीं था, वो आपका कार्मिक था। आपके साथ रिलेशनशिप बनाया इस पर्सन ने और आपको बहुत कुछ सिखा के गया। ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा पाठ आपको पढ़ा के गया है ये इंसान। देख रहे हो आप लोग आपके साथ रिलेशनशिप में इसने क्या क्या किया, इससे आपने बहुत कुछ सीखा है। आप यहाँ पे देखो, आप अगर देखोगे अपनी जर्नी को याद करोगे तो आपको वो पता चलेगा कि आपने क्या क्या देखा है, किस पे भरोसा करना चाहिए, किस पे नहीं भरोसा करना चाहिए, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, वो सारी कुछ चीज़ें आपने सीख ली अपनी लाइफ में। सो ये एनर्जी दिख रही है, काफ़ी ज़्यादा दिख रहा है कि अब जो है आपने अपने जीवन की एक नई शुरुआत कर ली है। अब जो है आप उस पेन से निकल चुके हो, अब उस तकलीफ़ से निकल चुके हो और आपने अपने जीवन की एक नई शुरुआत करी है। आपने सारी चीज़ों को देख लिया है, सारी कुछ चीज़ों को देखा है कि हाँ ये पर्सन मेरे लिए कैसा है कैसा नहीं है, तो तब जाके आपने डिसीज़न लेना स्टार्ट कर दिया है कि नहीं, अब इस पर्सन के साथ मुझे ऐसे रिश्ते में नहीं रहना है, इस तरीके के रिश्ते में नहीं रहना है जहाँ पे मुझे दिक्कत आए, जहाँ पे मुझे ये ये फेस करना पड़े, जहाँ पे मुझे इंसल्ट किया जाए। आपने अपना डिसीज़न लेना स्टार्ट कर दिया। यहाँ पे स्ट्रेंथ है, आपके अंदर स्ट्रेंथ आई है, आपके अंदर पावर आया है, आपने अपने आप को संभालना सीख लिया है। अब जो है आप इस पर्सन को कंट्रोल कर सकते हो, अब आप इनकी चिकनी चुपड़ी बातों में नहीं फंसोगे, आपने ये डिसाइड कर लिया है। अब पहले से मैच्योरिटी आई है आपके अंदर, आप लोगों को समझना जान चुके हो और मुझे दिख रहा है कि अब आपके दिल में इस पर्सन के लिए कोई feelings नहीं है, कोई इमोशंस नहीं है। आप इस पर्सन से नफ़रत करते हो क्योंकि इस पर्सन ने आपकी बहुत इंसल्ट करी है, बहुत गंदी गालियाँ दी हैं आपको, जो कि आपको याद आती है तो आप रोने लगते हो, ठीक है। वही दिख रहा है मुझे कि आपके अंदर स्ट्रेंथ है, पावर है, आपने अपने अंदर एक बहुत बड़ा मेजर चेंज किया है, बहुत बड़ा मेजर चेंज किया है आपने, ठीक है। बहुत सारी चीज़ों को देख करके आपने सोचा कि नहीं, इस पर्सन के साथ कोई फ्यूचर नहीं है, ठीक है, और इस पर्सन के साथ जिसका फ्यूचर है उसका ज़िंदगी बर्बाद हो, है ना, उसकी ज़िंदगी बर्बाद हो, आ, होती होगी, ठीक है, ऐसा मुझे दिख रहा है। आपका है कि नहीं, इस पर्सन के साथ तो कोई फ्यूचर बना ही नहीं सकता क्योंकि इतना रूड है, इतना ज़्यादा मतलब गेम खेलने वाला ये पर्सन है। इस पर्सन की सच्चाई आपके सामने आ गई है, ठीक है, इस पर्सन की सच्चाई आपके सामने आ गई है और इस पर्सन की सच्चाई जानने के बाद आपको इस पर्सन से घिन आ गई है। मुझे ऐसी एनर्जी फील हो रही है आपके लिए, ठीक है। तो ये एनर्जी दिख रही है। चलो अब मैं देखूंगी कि आपके लिए क्या है गाइडेंस, गाइडेंस के लिए क्या है कार्ड्स आपके लिए। सो चलिए देखते हैं, डिवाइन हमें गाइड करें। गाइडेंस के रूप में क्या कार्ड्स देना चाहेंगे आप इनको। एक ही कार्ड हम लेंगे। मेरे व्यूवर्स के लिए गाइडेंस के रूप में क्या कार्ड रहेगा। हम्म सो देखो, गाइडेंस के रूप में कहा जा रहा है कि आप तो, मुझे लगता है ना कि आप बहुत कुछ लिख करके बैठे हो अपने पार्टनर के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि आपकी लाइफ में आगे बढ़ने का मौका आपको दिया जा रहा है, वो मौके का फ़ायदा उठाओ, अपनी लाइफ में वापस जाओ, ठीक है, अपनी हैप्पीनेस को, अपने सक्सेसफुल लाइफ को जियो, इस रिश्ते से निकल जाओ। आपको यही कहा जा रहा है कि इस रिश्ते में कुछ नहीं रखा है, आपको निकल जाना चाहिए, इस रिश्ते से बाहर निकल जाओ जितनी जल्दी हो सके। जितना पॉजिटिविटी आप अपने अंदर लेकर के आए हो, इस पॉजिटिविटी को बना के रखो, क्योंकि ये पर्सन आपके लिए सही नहीं है, ये पर्सन के साथ आपका रिश्ता नहीं हो सकता है, ठीक है। आपको आगे बढ़ना चाहिए इस रिलेशनशिप को छोड़ के, ठीक है। आप मैनिफेस्ट करो, दूसरे रिलेशनशिप में आपको जाना है, थोड़ा सा अपने आप को टाइम दो, थोड़ा सा हील करो अपने आप को, और तब देखो आपके रिलेशनशिप में कितना बड़ा चेंज आता है, ठीक है। आपको अपना प्यार मिलेगा जो आपको डिज़र्व करता है, ठीक है। जितना लविंग हो आप, जितनी केयरिंग करते हो आप दूसरों की, है ना, जितना केयर कर रहे हो आप दूसरों की, उतना केयर करने वाला पर्सन आपको जब मिलेगा, यूनिवर्स आपको देंगे, ठीक है। आप इस रिलेशनशिप से मूव ऑन करो, आप अपने आप को हील करो, रोना धोना बंद करो, ठीक है, क्योंकि रोने से किसी को किसी का प्यार नहीं मिलता है, ये याद रखना। रो करके किसी गलत इंसान के ऊपर आप अपने आंसू बहा करके अपना जो है, अपना ही जो है गलत कर रहे हो, ठीक है। तो गलत इंसान के लिए जिसकी औकात नहीं है आपके प्यार को पाने की, उस उस बिना औकात वाले आदमी के ऊपर जो है ना आप अपना आंसू जो है बर्बाद कर रहे हो, ठीक है। तो वो बर्बाद मत करो, आप आगे बढ़ो लाइफ में, क्योंकि ऐसे बे औकात के लोग आपको करोड़ों में मिलेंगे, आपको उनके ऊपर आंसू अपने नहीं बहाने चाहिए, ठीक है। सो यस, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है आपके कार्ड्स में। और, और क्या बताऊँ आपको, इतना कुछ मैंने बता दिया। <laughs> सो I hope आप लोग मेरी बातों को समझ गए होंगे। जो लोग समझदार हैं वो लोग समझ ही गए होंगे और चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा आपने। आप, मुझे पता है कि आप लोग अपने कर्मा को रिलीज़ नहीं करना चाहते, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, ठीक है। ठीक है, आपकी मर्ज़ी, आप अपना कर्मा यहीं पे अपने साथ ही रखो, जो भी ब्लैक एनर्जी है, जो भी है निगेटिविटी अपने माइंड में रखो आप, क्योंकि आप लोग को बोलती हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, अपने यूनिवर्स को क्लेम करो इस रीडिंग को, तो आप लोग करते नहीं हो, जबकि फ्री ऑफ कॉस्ट है सब्सक्राइब करना, फिर भी <laughs> कोई बात नहीं है। तो गाइज़ मैं आप लोगों के लिए ये रिंग के बारे में आज बता देती हूँ, थोड़ा सा टाइम लेकर के आप लोगों का, जस्ट टू मिनट्स, ओके। सो ये जो रिंग है आप लोग देख सकते हैं, ये रिंग मैंने भी वियर किया हुआ है मेरे हाथ में, आप लोग हमेशा देखते हैं, मैं इस रिंग को कभी नहीं अपने हाथ से निकालती, कभी भी नहीं, ठीक है। तो ये जो रिंग है ना, ये रिंग के क्या फ़ायदे हैं, इस इस रिंग के बेनिफिट्स क्या हैं। मैंने जो रिंग पहनी है ना, इसके फ़ायदे अलग हैं, इस रिंग के फ़ायदे अलग हैं। मैं आपको पहले ही बता देती हूँ क्यों फ़ायदे अलग हैं, क्योंकि मुझे जो चाहिए था मैंने अपने लिए ये बनाया है, ठीक है। मुझे जो जो चाहिए अपनी लाइफ में, मुझे क्या क्या चाहिए अपनी लाइफ में, वो सारी चीज़ें मैंने इसमें डाली हैं। मेरे क्लाइंट को क्या चाहिए अपने लाइफ में, वो चीज़ें मैंने इसमें डाली हैं। मेरे क्लाइंट को मतलब कि जो लोग मुझसे रीडिंग लेते हैं या जो लोग डायरेक्टली सिर्फ रिंग लेना चाहते हैं, उनको मैं रिकमेंड करती हूँ ये रिंग। तो इस रिंग लेने के क्या फ़ायदे हैं? इस रिंग लेने के ये फ़ायदे हैं कि आपकी लव लाइफ में प्रॉब्लम चल रही है, आपके बिजनेस में प्रॉब्लम चल रही है, आपके रिलेशनशिप अच्छे नहीं बनते हैं किसी से, आपको किसी की बुरी नज़र लग जाती है, आपके ऊपर कोई ब्लैक मैजिक कर जाता है, आपको हमेशा डर लगता है, आपके अंदर स्ट्रेंथ, आपके अंदर पावर की कमी लगती है, आपको आपको लगता है कि आपको जॉब नहीं मिल रही है, आपको करियर में सक्सेस नहीं मिल रहा है, आपकी पर्सनल ग्रोथ नहीं हो रही है, आपकी लाइफ में जो आप करना चाहते हो उस गोल तक आप नहीं पहुंच पा रहे हो, क्योंकि लोगों की नज़र है, लोगों का निगेटिव थॉट है आपके अकॉर्डिंग, या लोग जलते हैं आपसे, ठीक है, आपको सक्सेसफुल नहीं होने देते हैं आपकी लाइफ में। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि आपको बढ़ता हुआ देख करके, सक्सेसफुल हुआ देख करके जेलसी काफ़ी जो है आपके साथ रखते हैं। तो उन लोगों के लिए जो है ना, उन लोगों को जो है ना, उन लोगों की नज़रों से बचाने के लिए ये रिंग जो है आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा, ठीक है। साथ ही साथ ये जो ये जो रिंग है ना, ये हिफाजती जान है, ये आपकी हर तरीके से प्रोटेक्शन आपको देगा। जैसे कि एविल आई ब्रेसलेट हम पहनते हैं तो क्या करते हैं, वो तो सिर्फ निगेटिविटी से बचाता है, ठीक है, लेकिन ये आपके लाइफ के हर पर्सपेक्टिव को पूरा करेगा। यानी कि आपके लाइफ में आप कहोगे कि दीदी मुझे ये प्रॉब्लम है, दीदी मुझे मेरा बिजनेस नहीं चल रहा है, मेरे पास क्लाइंट्स नहीं आ रहे हैं, दीदी मेरा जॉब जो है ना एकदम लगता है कि अब छूट जाएगा, ठीक है, मुझे इनसिक्योरिटी फील हो रही है, मुझे ये हो रहा है, मुझे वो हो रहा है, मेरा हस्बैंड चला गया है, मेरी वाइफ चली गई है, मुझसे बातें नहीं कर रही है, मेरा लवर चला गया है, फ्रेंड, या बहुत सारी कुछ चीज़ें हैं जो आपकी लाइफ में आपको परेशान कर रही हैं, ठीक है। तो उन सारी प्रॉब्लम का सोल्यूशन आपके लिए मैं ये एक रिंग लेकर के आई हूँ, ठीक है। ये रिंग सिल्वर में बनी होती है, स्टोन की टेंशन नहीं लो, स्टोन कोई भी लग सकता है, कोई भी लग सकता है ये जो रिंग है।
इसमें, ठीक है। इस रिंग में बहुत सारी कुछ चीज़ें डाली जाती हैं, इसकी शुद्धि होती है, इसकी पूजा पाठ, इसका पंद्रह दिन बनने में टाइम लगता है, तो आपको ऑर्डर करने के पंद्रह दिन तक वेट करना होगा, ठीक है। पंद्रह दिन के बाद हम आपको मैसेज करेंगे कि आप अपना एड्रेस आप पहले ही सेंड कर दीजिएगा। जब आपको डिलीवर हो जाएगा ये तो आप खुद आप मुझे मैसेज करेंगे कि दीदी इसको कैसे पहनना, मैं इसको बताऊंगी। ये आप तक पहुंच जाएगा, तब भी कुछ रिचुअल्स करने होते हैं जो कि मैं आपको बताऊंगी, ठीक है। तो यस, अगर आप इसको लेना चाहते हैं तो ज़रूर लीजिए, ठीक है। ये रिंग काफ़ी इफ़ेक्टिव है। इसकी जो ये जो लोग जो है ना, जो लोग लेते हैं इस रिंग को, वो लोग जानते हैं कि इस रिंग के क्या फ़ायदे हैं, ठीक है। तो यस, ये जो रिंग है ये काफ़ी इफ़ेक्टिव होती है, ठीक है। तो अगर आप लेना चाहते हैं तो ज़रूर लीजिए। स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कीजिए। स्क्रीन पे नंबर नहीं दिखता है कभी-कभी तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी नंबर अवेलेबल है, वहाँ से आप कांटेक्ट कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं मुझसे अपनी पर्सनल tarot reading लेना, कुंडली रीडिंग लेना, कुंडली रीडिंग में आप सिर्फ मुझे मैसेज करो कि दीदी हेलो दीदी या हाय मैम करके मैसेज करो मुझे, मैं आपको सबसे पहले आपकी लाइफ में क्या चल रहा है वो मैं आपको बताऊंगी। उसके बाद आप डिसाइड कर लेना कि आपको कुंडली रीडिंग लेनी चाहिए कि नहीं लेनी चाहिए, ठीक है। आप चाहें तो अपना डेट ऑफ बर्थ भी दे सकते हैं। मैं सिर्फ आपको बताऊंगी कि आपकी लाइफ में क्या चल रहा है। थोड़ा सा बस ब्रीफ में दो मिनट का मैं आपको ऑडियो भेजूंगी कि आपकी लाइफ में क्या चल रहा है, ठीक है। उसके अकॉर्डिंग आप डिसाइड करना कि आपको लेना है रीडिंग कि नहीं लेना है। उसके बाद ठीक है, आप पे करना, पे करके आप अपनी बुकिंग को कंफर्म करवा सकते हैं, ठीक है। तो चलिए फिर ये सर्विस मैंने आज से स्टार्ट करी है कि हाँ ठीक है, मैं पहले नहीं बताती थी कि नहीं चलो छोड़ो, ठीक है, लेकिन अब जो है ना मैंने सोचा कि चलो मैं पहले लोगों को बता दूंगी कि हाँ आपके पास क्या प्रॉब्लम है, आपको क्या प्रॉब्लम हो रही है, उसका सॉल्यूशन क्या होगा, वो मैं आपको रीडिंग लेने के बाद बताऊंगी, ठीक है। यानी कि रेमेडी भी मैं आपको दूंगी कि कैसे उस प्रॉब्लम को सॉल्व करनी है, ठीक है। तो चलिए फिर करते हैं रीडिंग को ख़त्म, मिलते हैं आपसे दोबारा किसी और रीडिंग में। तब तक के लिए bye bye, take care and love you all.